सभी सुनने वालों को मेरा नमस्कार। आज हम लोग एक टॉपिक पर बात करेंगे जो कि है Concept Formation, और ये बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। M A, M Ed, NET, every level पर ये इस पर सवाल पूछे और पढ़ाए जाते हैं। हम्म, तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं Concept Formation में। कंसेप्ट पर बात नहीं करेंगे। कंसेप्ट देखिए, हम लोग हर चीज़ का कंसेप्ट पढ़ते हैं, इंटेलिजेंस, पर्सनैलिटी, हर चीज़ का हम लोग शुरुआत कहाँ से करते हैं? कंसेप्ट से ही। और आज कंसेप्ट के बारे में ही पढ़ना है। तो जब हम कंसेप्ट की अगर आप डेफिनेशन ढूंढते हैं, अगर आप उसको ढूंढते हैं, उसका लिटरेचर सर्च करते हैं, तो क्या मिलता है? It is a generalised notion और आइडिया। हम्म, आपको ये एक मोस्ट कॉमन डेफिनेशन मिल जाएगी कंसेप्ट की कि कंसेप्ट क्या है। किसी भी, किसी भी, अ, कंस्ट्रक्ट का एक जनरलाइज्ड नोशन है या जनरलाइज्ड आइडिया है, मतलब कि जिसके बारे में हम एक जनरल आइडिया रखते हैं। तो Concept Formation, अच्छा एक और ख़ास बात मैं आपसे यहाँ शेयर करना चाहती हूँ कि जब हम लोग स्टूडेंट लाइफ में होते हैं और तब हमारे सामने हम, हमारे सामने सिर्फ क्या होता है, सिलेबस और सिलेबस के कंपोनेंट्स जिनको हम फुलफिल करना चाहते हैं, पढ़ लेना चाहते हैं ताकि एग्जामिनेशन में आए तो हम उस पर लिख सकें। हम चीज़ों को इन टोटलिटी नहीं देख पाते हैं, जैसे कि जेस्टाल्टियन पर्सपेक्टिव में नहीं देख पाते क्योंकि तब हमारे पास उतना समय भी नहीं होता है। ये हम सिर्फ बाद में डेवलप कर सकते हैं ये होलिस्टिक अप्रोच, जब हमने पढ़ लिया है, कई बार उन टॉपिक्स को हमने पढ़ लिया है, तब जाकर कहीं बाद में ये पर्सपेक्टिव डेवलप होता है कि चीज़ें कैसे एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। जैसे हम लोग शायद इस बात को ध्यान नहीं देते हैं कि जो बिहेवियरिस्ट हैं उनका आपको व्यू कभी Concept Formation पे नहीं मिलेगा। ये बात इसके आगे कहनी चाहिए थी, पर मैं यहीं आपसे डिस्कस कर ले रही हूँ। क्यों? क्योंकि हम, अ, जब लिटरेचर पढ़ रही थी तो एक बड़ा अच्छा शब्द मुझे मिला, मुझे बड़ा अच्छा लग गया, माइंड ब्लाइंडनेस ऑफ बिहेवियरिज्म। यानी क्यों? क्योंकि बिहेवियरिज्म तो कॉग्निशन को मानते ही नहीं है। तो जब वो कॉग्निशन को नहीं मानते हैं तो कंसेप्ट, Concept Formation सब क्या है, ब्रेन में हो रहा है, कॉग्निशन, अ, कॉग्निटिव एक्टिविटीज हैं। तो इसीलिए जो बिहेवियरिस्ट हैं वो Concept Formation की बात नहीं करते हैं। Concept Formation की बात शुरू ही होती है कॉग्निटिविस्ट से, piagetbruner और वाइगॉट्स्की ने इस पर बात की है। तो ये बात मुझे लगा कि आपसे शेयर करनी चाहिए थी। तो Concept Formation क्या है, जानबूझ के ये टेक्स्ट मैंने यहाँ पर लिखा है ताकि आपको बा-, आप इसको नोट करना चाहें नोट कर सकते हैं और चीजें दिमाग से निकल जाती हैं, इसलिए लिखा हुआ होना भी जरूरी है। क्या है Concept Formation? The process by which a person abstracts a common idea. इसमें सबसे खास बात यही है, abstract a common idea from one or more particular examples, <coughs> sorry, and learns the, the defining features or combination of features that are characteristic of a class or that are necessary and sufficient to identify members of a class of objects, relations or actions. क्या मतलब समझ में आया कि जो व्यक्ति है वो क्या करेगा? कॉमन आइडिया उसको एब्स्ट्रैक्ट करना है पर्टिकुलर एग्जाम्पल से, और वो फीचर्स कैसे होने चाहिए? Necessary and sufficient condition to identify members of a class of objects, relations और एक्शंस। यानी वस्तु हो सकता है, संबंध हो सकता है, क्रियाएं हो सकती हैं, उनमें से हमको वो एब्स्ट्रैक्ट आउट कर लेना है जो कि आवश्यक और न्यूनतम सफिशिएंट दशा है उसको डिफाइन करने के लिए। किसको? उस कंस्ट्रक्ट को। तो हमको एब्स्ट्रैक्शन करना है। एब्स्ट्रैक्शन, अच्छा जब Concept Formation के स्टेप्स पढ़ेंगे तो ये क्लियर हो जाएगा। फिर भी हम इन जनरल हमारे दिमाग में अगर मान लीजिए कि किसी जानवर की, चौपाए पशु की छवि बनी हुई है, कंसेप्ट बना हुआ है, तो हमको पता है मोर और लेस कि एक चौपाया पशु जो है वो क्या कैरेक्टरिस्टिक अपने साथ रखता है। लेकिन हमको जब हम एब्स्ट्रैक्ट कर लेते हैं कि फलां अगर हम पशु की बात करें तो उसकी ये कैरेक्टरिस्टिक है, दूसरे की बात करें तो ये है, तीसरे की बात करें तो ये है, सब अपने आप में डिफर कर रहे हैं और सब में कुछ सिमिलैरिटीज भी हैं। तो ये जो सिमिलैरिटी और डिसिमिलैरिटी का जहाँ पे हम कंसेप्ट, जहाँ पे हम अंतर करना जान जाते हैं, जब हम एब्स्ट्रैक्शन ये जान जाते हैं, वही Concept Formation का उच्चतम स्तर होता है और यही Concept Formation की डेफिनेशन भी है। स्टेप्स ऑफ Concept Formation क्या है? ऑब्जर्वेशन, जनरलाइजेशन, डिस्क्रिमिनेशन और डिफरेंशिएशन एंड एब्स्ट्रैक्शन। सबसे पहले क्या करते हैं हम? सबसे पहले हम ऑब्जर्व करते हैं। कुछ हमारे सामने है, कोई भी कंस्ट्रक्ट है, उसको हम ऑब्जर्व करते हैं। जैसे मान लीजिए, कुछ भी मान लीजिए, जैसे मान लीजिए आप अलमीरा है, अलमारी है, हम्म, उसको आप ऑब्जर्व करते हैं कि ये एक मूल दशा हो सकती है, ये उसकी लंबाई चौड़ाई का अनुपात होता है जनरली, इस तरीके की लगती है, दिखती है। हम्म, फिर हम जनरलाइज करते हैं। या अलमारी का एग्जाम्पल छोड़ के आप जैसे चौपाया पशु का लिया था मैंने, जानवर का लिया था, वैसा ले सकते हैं, ज्यादा कॉमन होगा। जैसे पत्ती का ले सकते हैं। मान लीजिए हम पत्ती को ऑब्जर्व कर रहे हैं, पत्ती का लीफ का कंसेप्ट हम अपने दिमाग में बनाना चाह रहे हैं, तो हमने ऑब्जर्व किया जनरली कि पत्तियां अच्छा इस तरीके की होती हैं देखने में, मतलब थोड़ी सी पतली सी और हरे कलर की, और जनरली उसकी जो नोक होती है वो पॉइंटेड होती है और इस तरह से वो एक डंड से जुड़ी रहती है, इस टहनी से तने से जुड़ी रहती है, इस तरीके का। फिर हमने जनरलाइज किया। <coughs> जनरलाइजेशन क्या है कि जनरली पत्तियां हरे कलर की होती हैं, हमने ये जनरलाइज कर लिया कि generally leaves are green in colour. फिर हमने क्या डिस्क्रिमिनेशन या डिफरेंशिएशन किया कि कुछ पत्तियां हमें ऐसी दिखी जो हरी नहीं भी थी, जैसे क्रोटन की पत्ती और भी बहुत सारे पौधे हैं जिनकी पत्तियां हरे पीले कलर की होती हैं, कुछ भूरी हो सकती हैं, कुछ उनका बिल्कुल डिफरेंट स्ट्रक्चर हो सकता है, उनका टेक्सचर डिफरेंट हो सकता है। तो यहाँ पे हमने क्या सीखा? डिस्क्रिमिनेशन, यानी कि जनरलाइजेशन में हम सिमिलैरिटी ढूंढ रहे हैं और डिस्क्रिमिनेशन में हम डिसिमिलैरिटी या डिफरेंशिएशन ढूंढ रहे हैं। और फिर हमने एब्स्ट्रैक्ट करके वो फंडामेंटल, वो नेसेसरी, वो सफिशिएंट कंडीशन ढूंढ ली कि फला सॉरी, आम की पत्ती होगी तो ऐसी होगी, नीम की पत्ती होगी तो ऐसी होगी, अगर वो पीपल की पत्ती है, गढ़, गुड़हल की पत्ती है, कटहल की पत्ती है, तब हम जब लास्ट स्टेप है, जब हम एब्स्ट्रैक्शन ढूंढ लेते हैं, एब्स्ट्रैक्शन पे पहुँच जाते हैं, तब पर्टिकुलर कंस्ट्रक्ट का, पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट का, पर्टिकुलर रिलेशन एंड एक्शन का कंसेप्ट हमारे दिमाग में बन जाता है। तो फाइनली क्या है कंसेप्ट? अ जनरलाइज्ड नोशन और generalised idea of a construct, object, relation and action. Okay, <coughs> ये हम यहाँ पर भी खत्म कर सकते हैं Concept Formation के बारे में, लेकिन हम पियाजे और ब्रूनर को जानना चाहते हैं कि वो Concept Formation पे क्या बात कर रहे हैं। तो सबसे पहले जानते हैं पियाजे साहब ने क्या कहा है Concept Formation पे। तो सबसे पहले बात वही कि हम अगर पियाजे को रिकॉल करें तो पियाजे साहब ने हमको कॉग्निटिव स्टेजेस की डेवलपमेंट की स्टेजेस बताई हैं, इसीलिए उसको स्टेज डेवलपमेंट थ्योरी कहते हैं क्योंकि वो स्टेज वाइज चलते हैं। पहली कौन सी थी? प्री ऑपरेशनल, सॉरी, पहली, पहली है सेंसरी मोटर, फिर प्री ऑपरेशनल, फिर कॉन्क्रीट ऑपरेशनल और फिर फॉर्मल ऑपरेशनल। हम्म, उसमें भी जब वो कह रहे हैं कि बच्चा चाइल्ड कंसेप्ट बनाने के लायक हो गया है, तब हम शायद पियाजे को जब पढ़ते हैं तब हम भूल जाते हैं इस बात को, क्योंकि तब हमारे दिमाग में सिर्फ वो स्टेजेस रहती हैं और वो डेवलपमेंट और वो कॉग्निशन रहता है, तब हम कंसेप्ट को उतना दिमाग में नहीं रखते। लेकिन उन्होंने कंसेप्ट की बात की है, स्कीमा की बात की है, वो भी क्या है, मेंटल इमेज ही तो है स्कीमा। हम्म, और फिर वो कहाँ कह रहे हैं कि कहाँ पर जो है वो चाइल्ड जो है वो एब्स्ट्रैक्ट कंसेप्ट का निर्माण कर सकता है, कहाँ तक उसका जो कंसेप्ट है वो कॉन्क्रीट है। कॉन्क्रीट ऑपरेशनल में हम कॉन्क्रीट कंसेप्ट की बात करते हैं, हम मतलब पियाजे, एंड फॉर्मल ऑपरेशनल में वो एब्स्ट्रैक्ट कंसेप्ट की बात कर रहे हैं। तो पियाजे साहब को Concept Formation में करके क्यों, क्योंकि सवाल ज्यादा पूछे नहीं जाते हैं इन जनरल थ्योरी पेपर्स में, एम ए एम एड में वो क्या पूछता है कि पियाजे का संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत बताइए। यही तो, अ, क्वेश्चन, अ, एग्जामिनेशन पैटर्न में दिक्कत है ना कि बस वही सेट पैटर्न पे पढ़ा पढ़ाए सवाल पूछे जाते हैं, इसीलिए उसी हिसाब से पढ़ाया जाता है, इसीलिए उसी हिसाब से बच्चा उस कंसेप्ट को, उस टॉपिक को पढ़ता है। तो <coughs> पियाजे को Concept Formation के एंगल से अगर हम देखें तो क्या है कि पियाजे stressed that infants must first learn to distinguish themselves from the external environment. यानी कि सबसे पहले उन्होंने स्ट्रेस किया, इस पर, अ, एम्फेसिस किया, क्या एम्फेसाइज किया कि जो इन्फेंट है वो पहले तो ये सीखे कि वो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से अलग है। मतलब पहला स्टेप, पहला सीढ़ी हमारा ये होना चाहिए कि हम ये सीख जाएँ, अपने आप को डिस्टिंग्विश कर पाएँ, अलग कर पाएँ, किससे, एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से। Then उसके बाद क्या होगा, next they form understanding of the physical world that allow further exploration of the world. फिर हमको फिजिकल वर्ल्ड की एक्सप्ले-, अ, अंडरस्टैंडिंग सीखनी है, उसकी समझ डेवलप करनी है, तब हम वर्ल्ड को और एक्सप्लोर कर पाएँगे, और एक्सप्लोर कर पाएँगे यानी कि और कंसेप्ट्स के बारे में समझ पाएँगे। तो सबसे पहले children form their own concepts through experience, अनुभव से सीखेगा, अनुभवजन्य, एसिमिलेट, क्योंकि उनके जब आप पियाजे का कंसेप्ट पढ़ते हैं, कॉग्निशन, अ, कॉग्निटिव डेवलपमेंट पढ़ते हैं, तो क्या है, एसिमिलेशन, एकोमोडेशन और इक्विलिब्रेशन, है ना, याद होगा सबको, होम्योस्टेसिस स्टेप।
तो assimilate existing concepts and further create and develop their own concepts through experience as they mature toward adulthood. यानी कि वो जो है, जो बालक है, वो अकॉर्डिंग टू पियाजे कैसे कंसेप्ट बनाता है कि वो अपने कंसेप्ट बनाता है अपने अनुभवों से। फिर वो एसिमिलेट करता है, यानी कि पहले का जो कंसेप्ट है, कहते हैं ना स्कीमा है, नए वाले कंसेप्ट के संग वो फिट इन होना चाहता है, अगर फिट इन हो जाता है तब तो ठीक है, नहीं होता है तो वो अपने आप को एकोमोडेट करता है। And further create and develop their own concept through experience यानी कि उसको बार बार अनुभव से अपने कंसेप्ट को और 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 परिपक्व करता जा रहा है as they mature toward adulthood और जैसे जैसे वो एडल्टहुड की तरफ़ जाता है, वयस्क अवस्था की तरफ़ जाता है तो और मेच्योर और एब्स्ट्रैक्ट कंसेप्ट का वो निर्माण कर पाता है। तो पियाजे के हिसाब से Concept Formation के लिए एसिमिलेशन और एक्सपीरियंस की ज़रूरत है या वो दो उसके बेसिक स्टेप्स हैं बेसिक फाउंडेशन है। हम्म फिर ब्रूनर ब्रूनर क्या कह रहे हैं Concept Formation के लिए? हमको ये ध्यान देना होगा पियाजे, ब्रूनर और वाइगॉट्स्की। वाइगॉट्स्की <coughs> को मैंने नहीं लिया इसमें क्योंकि वाइगॉट्स्की का Concept Formation अपने आप में बहुत बड़ा टॉपिक हो जा रहा था तो बहुत बड़ा वीडियो हो जाता। तो वाइगॉट्स्की के बारे में फिर कभी बात कर लेंगे। तो हमको ये देखना होगा कि पियाजे, ब्रूनर और वाइगॉट्स्की तीनों कॉग्निटिविस्ट ही हैं, लेकिन ब्रूनर और वाइगॉट्स्की ने सोशल इनपुट की बात ज्यादा की। ये लोग सोशल कॉग्निटिविस्ट हो जाते हैं और आपके पियाजे साहब का सोशल नहीं, उन्होंने इंडिविजुअल पर ज्यादा इंफेसिस किया क्योंकि सब कुछ तो इंडिविजुअल खुद ही कर रहा है। तो ब्रूनर क्या कह रहे हैं Concept Formation पे कि Concept Formation is the initial understanding that there are different classes and categories and that there are distinguishing attributes between objects events which affect categorization. यानी कि ये बात तो क्लियर ही है कि हमारे पास क्लासेस हैं, कैटेगरीज हैं और सब एक दूसरे से डिस्टिंग्विश, एक दूसरे से विभेद किए जा सकने वाले, एक दूसरे से अलग किए जा सकने वाले उनके पास गुण हैं। और हम लोग देखिए जब ब्रूनर पढ़ते हैं तो जब हम कॉग्निटिव स्टेज उसकी डेवलपमेंट पढ़ते हैं तो हम सिर्फ इनएक्टिव, आइकॉनिक और सिंबॉलिक पढ़ के रह जाते हैं। हद से हद हम क्या पढ़ लेते हैं, स्कैफोल्डिंग, और पढ़ते हैं तो क्या पढ़ते हैं, डिस्कवरी लर्निंग। लेकिन कंसेप्ट अटेनमेंट मॉडल में हम फिर ब्रूनर को पढ़ते हैं और हम इन दोनों को कोरिलेट अक्सर नहीं करते हैं कि अच्छा अच्छा ब्रूनर साहब का ही तो वो कंसेप्ट था, वो उन्होंने स्टेजेस बताई थी, इस तरह से बताया था और यही आगे जाके कंसेप्ट अटेनमेंट मॉडल हो जाता है। तो इस तरीके की होलिस्टिक अप्रोच की पढ़ने पढ़ाने में हमारे यहाँ थोड़ी सी कमी है, तो इसका खामियाजा बच्चे भुगतते हैं। तो इसको इन टोटलिटी अगर हम जानें तो बेहतर होगा। तो concept attainment is the next stage of development, यानी कि Concept Formation का ही नेक्स्ट स्टेज क्या है, concept attainment, whereby we can determine what those particular attributes may be and how they can be used to identify that belongs and what does not. देखिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि हमको सिमिलैरिटी तो इंपॉर्टेंट है ही, जहाँ हम डिसिमिलैरिटी करना समझ जाते हैं, हम अपने क्लास में सभी बच्चों को नाम से पहचानते हैं अगर छोटा क्लास है तो, तो सभी अगर मान लीजिए लड़के हैं या सभी लड़कियाँ हैं या लड़के लड़कियाँ हैं तो हम उनकी एक एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर से उनको अलग कर पाते हैं कि हाँ ये अगर बंदा है या ये स्टूडेंट है तो उसमें ये पर्टिकुलर कैरेक्टरिस्टिक है उसका, इससे उस तरह से अलग है, उस, वो उससे इस तरह से अलग है, सबकी इंडिविजुअल डिफरेंसेस को हम जानते हैं। यानी कि हम सिमिलैरिटी सब में जानते हैं कि हाँ सब एमए के स्टूडेंट हैं, सब एमएड के स्टूडेंट हैं, सब पीएचडी प्री कोर्स के स्टूडेंट हैं, लेकिन कहाँ कौन किससे डिसिमिलर है, ये जो है वो उसके Concept Formation की सीढ़ी है। तो हम स्टेप याद रखेंगे कंसेप्ट, सबसे पहले कंसेप्ट क्या है, what is, what do you understand by concept? Concept is the generalised notion और idea about objects, actions and relations. Then what are the stages of concept formation? Stages, what, uh, what are the stages? Observation, then generalization, then differentiation or discrimination, and last but not the least abstraction. फिर हमने बात की कि इसकी क-, <coughs> पियाजे की, पियाजे साहब ने बताया कि कंसेप्ट पहले हमको फिजिकल वर्ल्ड को सम-, अपने आप को डिस्टिंग्विश करना है एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से, फिर हमको फिजिकल वर्ल्ड समझना है और फिर हमको एक्सप्लोर करना है maturity through maturity, uh, based on maturity through adulthood हम क्या एक्सप्लोर करेंगे कि जो कंसेप्ट है उसके लिए हमारे पास होना क्या चाहिए, एक्सपीरियंस और एसिमिलेशन। फिर हम एक बार हमने पियाजे को भी रिविजिट कर लिया, फिर हमने ब्रूनर को भी रिविजिट कर लिया और ब्रूनर साहब ने ये बताया Concept Formation पे। तो हमको जब हम पियाजे ब्रूनर वाइगॉट्स्की पढ़ें, जब हम बिहेवियरिस्ट पढ़ें, तो सारे बिहेवियरिस्ट एक दूसरे से कहाँ कहाँ सिमिलर हैं, कहाँ डिसिमिलर हैं, ये भी हमको जानना चाहिए। पियाजे ब्रूनर कहाँ एक जैसी बातें कर रहे हैं, कहाँ वो दोनों अलग-अलग बातें कर रहे हैं, ये भी हमको जानना चाहिए। ठीक है, तो चीजों को इस तरह से अगर जानकर समझकर पढ़ेंगे आप तो बेहतर आपकी अंडरस्टैंडिंग होगी, बेहतर आपकी समझ होगी, ज्यादा दिन तक याद रहेगा। हम्म, तो एक छोटा सा, अ, अ, टॉपिक है, लेकिन कभी-कभी बच्चों को बहुत परेशान करता है और उस पर सवाल पूछे जाते हैं जिन पर हम लोग कभी-कभी सही उत्तर दे सकने में सक्षम नहीं हो पाते हैं। तो I have tried that you people can understand the topic of Concept Formation. Okay, so done from my side.